तो हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक इन माई निव वीडियो तो एक और नए वीडियो में आप सबी का स्वागत है दूस्तों अभी जो है फिलहाल में अपने खेद में हूँ और गया हूँ सब तो कटिया है तो अभी जो है बस प्याज जो है तयार हो गया है खोदने के लायक हो है तो अभी जो है हम लोग यही काम कर रहे थे तो एक क्यारी जो है हम लोगों ने खोद लिया है और इस पार प्याज देखिए यह देखिए काफी जो है बड़े-बड़े हुए हैं वरना हर साल तो बस कोई-कोई ऐसे ही देते थे तहार पर देखिए जो है काफी बड़े- और जो है इसको इस तरीके इसे कुछ एसे लेटा दिया है क्ली कीया पूर्थ है तो यहां पर यहां पर रखे हुए हैं तो यहां पर देखिए जो है हम लोगों ने आलू बॉया था गर्मी में तो इस बार तो इसमें जो है अभी आलू जो है नहीं आए हैं तीन को है जो है आलू बॉय हुए थे लेकिन आलू जो है लगता है कि नहीं होंगे हम लोग थोड़ा जो है निकाल के देखे थे तो उसमें जो है आलू बिल्कुल नहीं पर रहे थे और इसके बाजू में है हमारा ट्रमाटर तो यह ट्रमाटर जो है हम लोगों की समझो जान ह इसी महंगाई में जो है ये टमाटर रोज एक किलो से उपर जो है रोज हर बार टमाटर जो है निकलते हैं तो ये सब जो है प्यास वाया सब खोद लेंगे और ये सब कर लेंगे अगर खेज जुताएंगे तो इसको जो है ऐसे ही लगा रिने देंगे और बाकी जो पूरा खे तो भी जो है हम लोग एक तरफ खोद रहे हैं और एक तरफ जो है काट काट के ले जाके घर में रख रहे हैं और लाश्ट में मैं आपको दिखाऊंगा कि हमारा जो प्याज है कितना किलो जो है हुआ है दोस्तो हमारे खेत के जो है बगल में यहाँ पे देखिए बुट्टे बौवे हुए हैं और बकरियों के नाते यहाँ पे देखिए बकरियों के नाते फल्ली वल्ली जो है बहुत ही अच्छी तरीके से लगाए हुए है कि बगरिया ना खॅपाएं तो बहुत मेनत बाद जो है इतने बड़े जो है हो गए हैं और इसको बुट्टे भी बोलते हैं और जनरी भी बोलते हैं और बुट्टे के बगल में यहाँ पे देखिए मिर्चा, टमाटर, धनिया, यहाँ पे देखिए मूली और यहाँ पर अभी जो है बोया हुआ है जोनरी बुट्टे ही हैं तो अभी ये तो छोटे हैं और बहुत ही अच्छी तरीके से जो है पूरे चारों तरफ से फली लगाया हुआ है और काफी ये देखिए बड़े-बड़े हो गए हैं मिर्चे तो हवा जो है बहुत ही तेचले हैं और आम इसी के नाते आम जो है बहुत ज़्यादा जड़ गए हैं देखिए पेड़ में जो है आम कुछ बचाई नहीं है बस थोड़ा बहुत है और ये है हमारा अमरूत और इसमें जो है यहां पे देखिए छोटे-छोटे जो है फल आ चुके हैं तो ये जो है हमारा खीरा है और खीरे में जो है फूल आने लगे हैं और वहां पे देखिए कड़ी पत्ती तो दोस्तों एक किलो में लगभग बीस किलो पचीस किलो जो है प्याज निकले हैं अगर उसके हिसाब से अगर हम लोग जोड़े ना तो हमारे पाद जो है चार को है उससे बड़े-बड़े हैं तो लगभग एक कुंटल से जो है पार जाएगा और अभी तो हम लोग कर रहे हैं अगले वीडियो में जो है मैं आपको बताऊंगा कि कितना किलो जो है हमारा प्याज हुआ है तो हम जो है अभी व्लोग को करते हैं यहीं इंड तो आई होप आपको एफ वीडियो पसंद आया ह होगा तो पसंद आया तो लाइक कर देना ने चैनल पर उतो चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो हम देंगे एक और नए वीडियो के साथ तक तक के लिए आप खुश देए एंड खुदा आपीज बाइबाए